Welcome students, तो कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम आपको कराएंगे class 12 chapter 5 continuity and differentiability exercise 5.1 का question number 15 और question number 16 इस वीडियो में देखेंगे। तो question number 15 में बोला है हमारे पास, discuss the continuity of the function where f is defined by f of x है, ये हमारे पास तीन कंडीशन गिवन है। तो देखो सबसे पहले आपको यहाँ पे चेक करना है कि L H L, R H L और एफ ऑफ ए कहाँ पर निकलेगा, कहाँ पर नहीं निकलेगा। तो यहाँ पे दो पॉइंट गिवन है, जीरो और वन, ठीक है। L H L, R H L और एफ ऑफ ए काफ़ी क्वेश्चन से आप निकालते आ रहे हो। अगर ये तीनों आपके पास इक्वल हैं तो आपके पास क्या होता है, फंक्शन कंटिन्यूस होता है, अदरवाइज डिसकंटिन्यूस होता है भाई। तो देखिए two x if x less than zero, less than वाला सिंबल जहाँ पर हो ना वहाँ पर आपको पता है एल एच एल निकलती है भाई, ठीक है। एल एच एल यानी कि लेफ्ट हैंड लिमिट, और आर एच एल एक्स की तरफ मुँह हो, ठीक है, वहाँ पे क्या निकलती है आपके पास आर एच एल। ये चीज़ ध्यान रखना, आसानी रहेगी आपको आइडेंटिफाई करने में कौन सा फंक्शन हम यहाँ पे आर एच एल के लिए लेंगे। तो जहाँ पर एक्स की तरफ मुंह हो वहाँ पर आर एच एल निकालो। तो जीरो के लिए आर एच एल कहाँ पर निकलेगी, देखो यहाँ पर एक्स की तरफ मुंह है तो यहीं पर आर एच एल निकलेगी, और यहीं पर एफ ऑफ ए क्योंकि इक्वल का निशान भी यहाँ पर ही है, ठीक है। तो जीरो के लिए तो हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं पहले, फिर बाद में वन के लिए चेक करेंगे। तो एट एक्स बराबर है जीरो, एल एच एल क्या होता है आपके पास, limit f of a minus h, a है यहाँ पर जीरो तो जीरो माइनस एच, ठीक है। यहाँ पे limit h tends to zero G two into में जीरो माइनस एच। अब देखो फंक्शन कौन सा लिया हमने एल एच एल के लिए, टू एक्स वाला, एक्स से क्या रख दिया जीरो माइनस एच, ठीक है। अब एच टेंड्स टू जीरो था तो एच की जगह जीरो रख दो, जीरो माइनस जीरो, जीरो की प्रोडक्ट टू के साथ करोगे तो जीरो, ये आपके पास क्या आ गई एल एच एल, ठीक है। अब देखो भाई R H L, limit h tends to zero, इसमें क्या हो जाता है हमारे पास f of a plus h, अब ए है यहाँ पर जीरो, ठीक है, तो जीरो प्लस एच हो जाएगा। देखो limit h tends to zero zero, क्योंकि देखो हमने आर एच एल यहाँ पे फंक्शन लेना है जीरो वाला, अगर आपके पास कांस्टेंट फंक्शन हो ना तो वो सेम ही रहता है, तो सेम आ गया, ठीक है। अब एफ ऑफ ए, ए है यहाँ पर जीरो, तो f of zero equals to में जीरो, क्योंकि इक्वल टू के लिए भी हमारे पास जीरो फंक्शन है, कांस्टेंट फंक्शन है, तो सेम रहेगा। तो तीनों चीज़ें इक्वल हैं तो आपके पास कौन सा फंक्शन हो गया, कंटिन्यूस वाला फंक्शन हो गया भाई, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे L H L equals to में R H L equals to में f of a, so function is continuous at x बराबर है ए, ठीक है। ये हमने किस चीज़ पे चेक किया भाई, जीरो पर, लेकिन यहाँ पर वन पे भी चेक करना है, दो पॉइंट गिवन है तो अब वन पे देख लेते हैं। वन के लिए देखो सबसे पहले एल एच एल देखो वन के लिए लेस देन, यहाँ पे चेक करो ये रहा लेस देन, तो यहाँ पे क्या निकलेगी वन के लिए एल एच एल, तो यहाँ पे वन के लिए एल एच एल और एफ ऑफ ए क्योंकि इक्वल्स टू भी यहीं पे है, और यहाँ पे आर एच एल क्योंकि एक्स की तरफ मुँह है तो यहाँ पे आर एच एल वही। तो देखो एल एच एल के लिए हमें फंक्शन लेना कांस्टेंट वाला जीरो, तो आपको पता है limit h tend to zero, अगर कोई कांस्टेंट फंक्शन हो तो आपके पास क्या होता है जीरो के ही इक्वल आएगा, कांस्टेंट फंक्शन सेम ही आएगा अभी, ठीक है। यहाँ से आपके पास ये एल एच एल आ गई।
आर एच एल के लिए देखो कौन सा फंक्शन लेना हमें, फोर एक्स, यानी कि एक्स की जगह हम यहाँ पे क्या रखेंगे, ए प्लस एच, ए है यहाँ पर वन तो वन प्लस एच रखेंगे, एक्स की जगह फोर एक्स तो एक्स की जगह रख दिया। अब एच टेंड्स टू जीरो है तो जीरो रख दिया एच की जगह, ये आ गया आपके पास फोर। तो यहाँ से आपको डायरेक्ट दिख रहा है zero not equals to four, यानी कि L H L not equals to R H L, so function is not continuous at x बराबर है वन। ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। हमारे पास जीरो पे तो ये आया कंटिन्यूस और वन पे आया डिसकंटिन्यूस, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बस आपको यहाँ पे क्या करते रहना है, L H L R H L और एफ ऑफ ए चेक करते जाओ और बताते जाओ कंटिन्यूस है या डिसकंटिन्यूस है। तो यहाँ पे देखो माइनस वन पे निकालना है और वन पे निकालना है, ठीक है। तो माइनस वन पे चेक करते हैं, L H L left hand limit less than वाला सिंबल यहीं पर है और इक्वल्स टू वाला भी यहीं पर है, तो एफ ऑफ ए और एल एच एल यहीं पर निकलेगी। माइनस टू सेम आएगा क्योंकि कॉन्स्टेंट फंक्शन है तो सेम ही रहता है। तो एल एच एल देखो आपके पास क्या हो जाएगा, limit h tends to zero f of minus one minus h. अब यहाँ पे माइनस वन माइनस एच कहाँ पर रखते हैं हम, एक्स की जगह रखते हैं, लेकिन यहाँ पे तो कॉन्स्टेंट फंक्शन है तो कॉन्स्टेंट फंक्शन है तो सेम रहेगा, माइनस टू का माइनस टू। अब आर एच एल देखो, limit h tends to zero f of minus one plus h हो जाता है। अब आर एच एल के लिए फंक्शन देखो भाई, एक्स की तरफ मुँह किस तरफ है भाई, ये रहा, ठीक है। माइनस वन के लिए एक्स की तरफ मुंह यहाँ पर है तो आर एच एल यहाँ पर निकलेगी। एक्स की जगह हम यहाँ पे क्या रखेंगे, माइनस वन प्लस एच, तो टू इंटू में एक्स की जगह रख दिया minus one plus h, h tends to zero है तो एच की जगह जीरो रख दिया, तो यहाँ से आ गया आपके पास माइनस टू भाई, ठीक है। माइनस वन की प्रोडक्ट की टू के साथ तो माइनस का टू, क्लियर होगा यहाँ तक। अब f of minus one, f of a, a है यहाँ पर माइनस वन तो माइनस वन रख दिया, ये आपके पास माइनस टू आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे इक्वल्स टू वाला साइन एल एच एल वाले के फंक्शन की जगह ही है, माइनस टू कॉन्स्टेंट फंक्शन है तो सेम रहता है। So L H L equals to में आर एच एल इक्वल्स टू में f of a, hence function is continuous at x बराबर है माइनस का वन बाई। तीनों बातें आपको समझ में आ गई, L H L R H L और एफ ऑफ ए तीनों इक्वल हैं तो आपके पास फंक्शन कैसा है भाई, कंटिन्यूस है, ठीक है। अब देखिए एट एक्स बराबर है वन, माइनस वन पे तो आपने देख लिया कि कंटिन्यूस आया है। अब यहाँ पे देखते हैं वन पर, तो यहाँ पे देखो वन के लिए एल एच एल और एफ ऑफ ए यहाँ पे निकलेंगे क्योंकि लेस देन और इक्वल्स टू यहीं पे है भाई, तो टू एक्स फंक्शन लेना पड़ेगा एल एच एल के लिए और एफ ऑफ ए के लिए। अब वन के लिए ग्रेटर देन वाला साइन यानी कि एक्स की तरफ मुंह यहाँ पर है, टू के लिए तो कॉन्स्टेंट फंक्शन है कि आपको पता चल गया, आर एच एल तो आपके पास टू ही आएगी भाई, ठीक है। तो यहाँ से देखो एट एक्स बराबर है वन भाई, L H L limit h tends to zero f of one minus h हो जाएगा क्योंकि आपके पास क्या होता है ए माइनस एच, अब ए है यहाँ पर वन तो वन माइनस एच हो जाएगा। टू इंटू में टू एक्स फंक्शन में टेकना है, ये आपने देखा होगा अभी यहाँ पे देखो टू एक्स फंक्शन है एल एच एल के लिए और एफ ऑफ ए के लिए, तो एक्स की जगह यहाँ पे रख दिया हमने वन माइनस एच, अब एच टेंड्स टू जीरो है तो एच की जगह जीरो, ये आएगा आपके पास two by L H L. R H L आपको पता है कॉन्स्टेंट फंक्शन है, टू आएगा। अब एफ ऑफ ए यहाँ पे देखो क्या है आपके पास एफ ऑफ ए के लिए फंक्शन टू एक्स है, एक्स की जगह हम यहाँ पे क्या रख देंगे वन रख देंगे, तो आपके पास क्या जाएगा टू आ जाएगा भाई। So L H L equals to में आर एच एल इक्वल्स टू में f of a, hence function is continuous at x बराबर है वन भाई। तो ये आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन भी हो गया और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी आपने देख लिया। दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बस आपको यहाँ पे क्या करना है L H L R H L और एफ ऑफ ए अच्छे से निकाल लेना है, चेक कर लेना है इक्वल है या नहीं है, अगर इक्वल है तो कंटिन्यूस, अदरवाइज डिसकंटिन्यूस भाई, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स को बताएं, अपने क्लासमेट्स को बताएं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें भाई, ठीक है। Okay, thank you.